Hello and welcome you all to Let's Crack It with Abhishek Gupta. तो अब ये वीडियो होने जा रही है FINANCE COMMISSION के ऊपर। इंडियन पॉलिटी का, भारतीय राज्य व्यवस्था का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है FINANCE COMMISSION, और इसके ऊपर ज़्यादातर एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चाहे आप Prelims के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे किसी Mains के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यानी कि एम सी क्यूज़ बेस्ड क्वेश्चंस की तैयारी कर रहे हो, या Mains में आपको सब्जेक्टिव आंसर्स लिखने हैं, सभी जगहों पे आपको FINANCE COMMISSION के ऊपर सवाल ज़रूर बनते हैं। चाहे आर्टिकल पूछ लेगा, पार्ट पूछ लेगा, या FINANCE COMMISSION का कौन चेयरमैन है, कैसे काम करता है FINANCE COMMISSION, कौन अपॉइंट करता है, किसको रिपोर्ट सबमिट होती है, किसी भी तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। तो वो सब चीज़ें हम इसमें डील करेंगे। इसको आपने अगर अच्छे से देख लिया, अंत तक आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा, आपका एक भी सवाल ऐसा नहीं होगा जो FINANCE COMMISSION से छूट जाए। गाइस, स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि Lers crack it with Abhishek Gupta का अगर आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और Lers crack it with Abhishek Gupta का free telegram channel भी है, तो इसको जरूर ज्वाइन कर लेना। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सारे अपडेट्स यहीं पे आते हैं, सब चीज़ें यहीं पे आती हैं। इसी free telegram channel पे Mains के लिए, आंसर राइटिंग क्वेश्चन के लिए जो फ्री इनिशिएटिव चल रहा है वो भी यहीं पे आता है। तो उन सभी चीज़ों को, उन सभी चीज़ों को करने के लिए आप इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना। मैं साथ साथ बताना चाहूँगा कि free quiz telegram channel भी है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको भी ज्वाइन कर लेना। और Lower pcs Mains के लिए, R O R O advocate general Mains के लिए फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है, Test Series चल रही है। तो जो भी विलिंग कैंडिडेट्स हैं, जो चाहते हैं कि वो अपनी टेस्ट के परफॉर्मेंस के थ्रू अपनी परफॉर्मेंस चेक करें, कि टेस्ट देकर उनको समझ में आ जाएगा कि उनकी परफॉर्मेंस कैसी चल रही है और वो एग्जाम में जब जाएंगे तो वो कितने प्रिपेयर होकर जाएंगे। तो उसके लिए आप मुझे seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं और Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। FINANCE COMMISSION अगर हम देखें तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन से अगर स्टार्ट करें तो FINANCE COMMISSION जो है वो कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। इंपॉर्टेंट चीज़ें, ये सब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको आप नोट करते चलिएगा या अपने वीडियो को अंत तक देखिएगा, जिससे कि आपकी सब चीज़ें सेट हो जाएँ दिमाग में। उसके बाद आता है कि बाय प्रेसिडेंशियल ऑर्डर, तो प्रेसिडेंट के द्वारा कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है, बनाया जाता है FINANCE COMMISSION, और प्रेसिडेंशियल ऑर्डर देता है जब president under article 280 of the constitution as a quasi judicial body. तो अब ये क्वासी जुडिशियल बॉडी है, यानी कि ना तो ये पूरी तरह से न्यायिक है, ना ये बिल्कुल भी न्यायिक नहीं है, ये क्वासी जुडिशियल है, यानी कि कुछ जो डिसीजंस हैं ये जुडिशियल बॉडी के रूप में भी लेता है। Of the constitution as a quasi judicial body mainly to give its recommendations on distribution of tax. अब देखिए FINANCE COMMISSION का जो मेन काम है वो क्या है, वो ये काम है कि उसको टैक्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसके ऊपर रिकमेंडेशन देनी है, यानी कि सुझाव देने हैं सरकार को, प्रेसिडेंट को, कि जो टैक्स है, टैक्स का पैसा सेंटर में, सेंटर के बीच में और स्टेट्स के बीच में या फिर दो राज्यों के बीच में किस तरह से पैसा बटेगा, वो जो काम है बताने का वो FINANCE COMMISSION का काम है। On distribution of tax revenue between the union and the states and among the states themselves. तो स्टेट्स के बीच में भी और यूनियन और स्टेट्स के बीच में जो टैक्स का डिवीजन है उसको बताने का काम जो है वो किसके पास है, FINANCE COMMISSION के पास है, आर्टिकल 280 के तहत। It is constituted by the president of India every fifth year और at such earlier time as he considers necessary. तो ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा हर 5 साल में बनाया जाता है या पहले भी बनाया जा सकता है, डिपेंड करता है अगर प्रेसिडेंट को उसकी नीड लगती है तो। दो डिस्टिंक्टिव फीचर्स हैं कमीशन के वर्क के, इन्वॉल्व रिड्रेसिंग द वर्टिकल। अब देखिए इसमें दो तरह के शेयर होते हैं आपके, एक तो वर्टिकल शेयर है और एक हॉरिजॉन्टल शेयर है। तो वर्टिकल शेयर क्या है, वर्टिकल शेयर है मतलब जो अलग-अलग लेवल पे है। वर्टिकल का मतलब होता है जैसे ऐसे करके जो लेवल्स होते हैं वर्टिकल, उनको वर्टिकल लेवल्स कहते हैं। तो ऊपर से नीचे, तो सबसे ऊपर मान के चलते हैं कि सबसे ऊपर यूनियन होगा, उसके नीचे फिर स्टेट्स होंगे। तो ये तो हो गया वर्टिकल लेवल। फिर एक आता है हॉरिजॉन्टल लेवल। तो वर्टिकल के बाद आता है हॉरिजॉन्टल। अब हॉरिजॉन्टल में क्या है कि अगर हॉरिजॉन्टल में हम इस तरह से देखते हैं कि एक के बाद एक जा रहे हैं, तो यानी कि एक राज्य है यूपी, एक राज्य है Uttarakhand, एक राज्य है झारखंड, तो अलग-अलग राज्यों में किस तरह से पैसे का डिवाइड होगा, किस तरह से टैक्स का जो प्रोसीड्स हैं कि कितना टैक्स किस राज्य को मिलेगा, कितने टैक्स का पैसा कितने राज्य किस राज्य को मिलेगा, वो सब हमारा हॉरिजॉन्टल के अंदर जाएगा। तो vertical devolution of taxes of the union to states, यानी कि वर्टिकल का मतलब यही हो गया कि यूनियन से स्टेट पे पैसा कैसे जाएगा, संघ से राज्यों पे पैसा कैसे जाएगा। Imbalances between the taxation powers, की जो टैक्सेशन की पावर्स हैं, and expenditure responsibilities of the centre and the states respectively, और जो एक्सपेंडिचर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं यानी कि कितना एक्सपेंडिचर करना है, कितना खर्चा करना है राज्यों को और केंद्र को, उसके बारे में भी बताएगा। And equalisation of all public services across the states. तो फिफ्टींथ FINANCE COMMISSION जो हाल ही में अपॉइंट किया हुआ है वाज कॉन्स्टिट्यूटेड ऑन 27 नवंबर 2017 को उसको अपॉइंट किया गया था against the backdrop of the abolition of planning commission. तो 2015 में 1 जनवरी 2015 से जिस दिन से नीति आयोग की स्थापना हुई उस दिन प्लानिंग कमीशन को ख़त्म कर दिया गया। जब प्लानिंग कमीशन ख़त्म हुआ तो प्लानिंग कमीशन के ख़त्म होने के साथ साथ यानी कि जो, अ, प्लानिंग कमीशन था, प्लानिंग आयोग था, उसके ख़त्म होने के साथ साथ दो तरह के पहले एक्सपेंडिचर हुआ करते थे। एक हुआ करता था प्लान एक्सपेंडिचर, एक हुआ करता था नॉन प्लान एक्सपेंडिचर। तो प्लान एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर हुआ करता था, वो खर्चा हुआ करता था जो प्लानिंग कमीशन की रिपोर्ट के दौरान आया करता था, और नॉन प्लान ऐसा खर्चा था कि जो उसमें नहीं इंक्लूड होता था। तो जब प्लानिंग कमीशन को ख़त्म किया गया तो जो अलग-अलग डिस्टिंक्शन था प्लान एक्सपेंडिचर में और नॉन प्लान एक्सपेंडिचर में, ये भी ख़त्म हो गया। और उसके बाद जब इसको 27 नवंबर 2017 में अपॉइंट किया गया, इससे पहले 1 जुलाई 2017 को जीएसटी भी लागू हो चुका था। तो जो which was fundamentally redefined फिस्क फेडरल फिस्कल रिलेशंस, तो जो फेडरल के यानी कि केंद्र के और राज्यों के जो फिस्कल रिलेशंस थे ये पूरी तरह से बदल गए, डिफरेंट हो गए जब से 1 जुलाई 2017 से जीएसटी लागू किया गया। फिफ्टींथ FINANCE COMMISSION के जो चेयरमैन हैं वो एन के सिंह हैं, was required to submit two reports. उनको दो रिपोर्ट्स करने की, सबमिट करने की बात की गई, क्योंकि 2017 में जब उनको अपॉइंट किया गया, लेकिन 2020 तक आते आते पता चला कि कोरोना पेंडेमिक आ गया है, तो उसके वजह से पूरी अर्थव्यवस्था गड़बड़ा गई थी। तो इसलिए जो पाँच साल का पीरियड था उनका, वो पाँच साल का पीरियड बढ़ा के छः साल कर दिया गया और जो रिपोर्ट्स थी उनसे दो रिपोर्ट सबमिट करने की बात की गई। तो पहली रिपोर्ट जो थी उसने रिकमेंडेशंस रखी 2020 से सिर्फ 2021 का जो पेंडेमिक ईयर था, जिसमें पेंडेमिक की दो वेव्स हमने देखी, तो मेजरली उसको अफेक्ट करता था। इसको फरवरी 2020 में पार्लियामेंट में टेबल किया गया और जो फाइनल रिपोर्ट थी वो 2021 से 2026 के पीरियड की थी और इसको 1 फरवरी 2021 में टेबल किया गया पार्लियामेंट के अंदर। तो फंक्शंस क्या है FINANCE COMMISSION के? अगर हम फंक्शंस देखें FINANCE COMMISSION के, तो यानी कि वित्त आयोग के कार्य क्या होंगे, तो it is the duty of the commission to make recommendations to the president. तो पहली बात तो ये है, कमीशन की ड्यूटी है प्रेसिडेंट को रिकमेंड करना, यानी कि FINANCE COMMISSION जब प्रेसिडेंट नियुक्त करते हैं तो वो रिपोर्ट भी या रिकमेंडेशंस भी प्रेसिडेंट को ही देते हैं। बाद में प्रेसिडेंट उसको पार्लियामेंट में रखते हैं उन रिपोर्ट्स को। लेकिन FINANCE COMMISSION से अगर आपसे सवाल ये पूछा जाए कि FINANCE COMMISSION रिपोर्ट करता है पार्लियामेंट को या FINANCE COMMISSION अपनी रिपोर्ट्स को पार्लियामेंट में पेश करता है, तो ऐसा नहीं होता। FINANCE COMMISSION अपनी रिपोर्ट्स को पार्लियामेंट में पेश नहीं करता, वो अपनी रिपोर्ट्स को प्रेसिडेंट को देते हैं। तो अब फंक्शन क्या है, तो पहला फंक्शन आता है distribution between the union and the states of the net proceeds of taxes. तो यानी कि टैक्स को इकट्ठा करने में जो पैसा जो खर्चा होता है उसको अगर काट दें, उसके बाद वो टैक्स जो सरकार को मुनाफा हुआ एक तरीके से हम वो माने, उसको हम नेट प्रोसीड्स ऑफ टैक्स बोलते हैं। तो अब ये जो नेट प्रोसीड्स ऑफ टैक्स है ये किस तरह से डिवाइड होगा केंद्र के बीच में और राज्यों के बीच में, उसके बारे में FINANCE COMMISSION बताता है। Divided between them and the allocation between the states of the respective shares of such proceeds. फिर the principles which should govern the grants in aid, यानी कि जो अनुदान है, ग्रांट्स इन एड है, उसको किस तरह से डिवाइड किया जाएगा उसके बारे में बताता है। Of the revenues of the states out of the consolidated fund of India, यानी कि जो भारत की संचित निधि है उस संचित निधि से किस तरह से पैसा जाएगा उसके बारे में बताया जाता है। The measures needed to augment the consolidated fund of state to supplement the resources to the panchayat. तो फिर ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट का भी बताता है कि to supplement the resources of the panchayats. तो the measures needed to augment the consolidated fund of state to supplement the resources of the panchayat. तो पंचायत की जो रिसोर्सेज हैं, ये पंचायत वाला जो क्लॉज है ये सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ का जो अमेंडमेंट हुआ 1992 का, उसके बाद इसको ऐड किया गया था। In the state on the basis of the recommendations made by the finance commission of the state. The measures needed to augment the consolidated fund of state supplement the resources of the municipalities. अब देखिए जो पंचायत था उनका सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के बाद ऐड किया गया था और जो म्यूनसिपैलिटीज़ था उसका सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के बाद ऐड किया गया था। Any other matter refer to the commission by the president, और मान लेते कोई दूसरा मैटर है जिसको प्रेसिडेंट ने अगर रेफर किया है कमीशन को, तो कमीशन उसके ऊपर भी रिपोर्ट सबमिट करेगा। The commission determines its procedure and have such powers in the performance of their functions as parliament may be by law तो may be by law confer on them, यानी कि जो पार्लियामेंट है वो अपने फंक्शन को किस तरह से करेगा by law, parliament by law. तो पार्लियामेंट जो है वो बताएगा कि किस तरह से कमीशन को काम करना है। The commission submits its report to the president. जो कमीशन है वो अपनी रिपोर्ट प्रेसिडेंट को सबमिट करते हैं। He lays it before both the houses of parliament. और जो कमीशन है यानी कि जो प्रेसिडेंट हैं वो कमीशन की रिपोर्ट को रखते हैं दोनों हाउसेज के सामने, both the houses of parliament, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, along with an explanatory memorandum as to the action taken on its recommendations. अब बात आती है एडवाइजरी रोल की, यानी कि जो FINANCE COMMISSION है उसका जो रोल है वो एक एडवाइजरी की तरह है, वो एडवाइस कर सकता है, रिकमेंडेशंस दे सकता है, सुझाव दे सकता है, लेकिन उसकी जो क्लैरिफिकेशन है या जो रिकमेंडेशंस देता है वो कभी भी बाध्य नहीं होती सरकार पे। तो it must be clarified here that the recommendations made by the finance commission are only of advisory nature and hence not binding on the government. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। सवाल आपको यहीं पे फंसा सकता है कि क्या FINANCE COMMISSION की रिकमेंडेशंस बाइंडिंग होती सरकार पे? बिल्कुल नहीं होती, बाइंडिंग बिल्कुल नहीं होती, चाहे सरकार उसको माने चाहे सरकार उसको ना माने। It is up to the union government to implement its recommendations on granting money to the states. तो ये यूनियन गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो चाहे तो माने चाहे ना माने उसकी बात को। नेक्स्ट आता है अपॉइंटमेंट ऑफ FINANCE COMMISSION. देखें और जो क्वालिफिकेशन है उनके मेंबर्स की, अगर उस चीज़ को ध्यान दिया जाए कि FINANCE COMMISSION को किस तरह से अपॉइंट किया जाता है और जो मेंबर्स बनते हैं FINANCE COMMISSION के उनकी क्वालिफिकेशंस क्या हैं। The finance commission is appointed by the president under article 280। तो आर्टिकल 280 के तहत बनाया जाता है FINANCE COMMISSION, वित्त आयोग, ये हम देख चुके हैं। The finance commission consists of a chairman and four other members to be appointed by the president. तो FINANCE COMMISSION के अंदर एक चेयरमैन होता है और चार और मेंबर्स होते हैं जो प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। They hold office for such period as specified by the president in his order. तो यानी कि वे लोग, ये जो चारों लोग होते हैं, ये ऑफिस को उतने टाइम तक होल्ड करके रखते हैं जितने टाइम तक प्रेसिडेंट अपने ऑर्डर में चीज़ लिखता है। They are eligible for reappointment. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, उनको रीअपॉइंट भी किया जा सकता है। The constitution authorises the parliament to determine the qualification of members. यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑथराइज करता है संसद को कि वो डिटरमाइन कर सकता है कि क्या क्वालिफिकेशन होगी उन मेंबर्स की और वो किस तरीके से, किस मैनर में उनको सिलेक्ट किया जाएगा। ये कॉन्स्टिट्यूशन ये पावर पार्लियामेंट को देता है कि पार्लियामेंट वहाँ पे एक लेजिस्लेशन ला के या पार्लियामेंट एक रूल लाकर वहाँ पे इसको बना सकता है कि कौन मेंबर बन सकते हैं FINANCE COMMISSION के और किस तरह से बनेंगे। As per the provisions contained in the finance commission miscellaneous provisions act 1951, एक FINANCE COMMISSION के लिए एक्ट लाया गया 1951 में। फिर एक आया है finance commission salaries and allowances rules 1951। तो जो चेयरमैन है कमीशन के, उनको उन लोगों में से सिलेक्ट किया जाएगा जिनको पब्लिक अफेयर्स में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होगा। And the four other members are selected from among person. अब देखिए पाँच मेंबर्स होते हैं FINANCE COMMISSION के अंदर। जो FINANCE COMMISSION के चेयरमैन होंगे वो वो पर्सन होंगे जिनको पब्लिक अफेयर्स में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होगा, और बाकी के जो चार बचे हुए मेंबर्स हैं वो कौन हो सकते हैं? वो वो हो सकते हैं जो कि एक तो हाई कोर्ट का जज बनने के क्वालिफिकेशन रखते हो, यानी कि हाई कोर्ट का जज बन सकते हो, या फिर have special knowledge of the finances and accounts of government, सरकार का जो फाइनेंस है, अकाउंट्स हैं, उसकी स्पेशल नॉलेज रखते हो, have wide experience in financial matters and in administration, और उनके पास इकोनॉमिक्स की स्पेशल नॉलेज होनी चाहिए। तो यानी कि बेसिकली आपको क्योंकि फाइनेंस देखना है तो इकोनॉमिक्स, फाइनेंस, इन सब की जो अच्छी नॉलेज रखते हैं लोग, वो FINANCE COMMISSION के मेंबर बन सकते हैं। The recommendations of the finance commission are implemented as under. अब देखिए रिकमेंडेशंस देख लेते हैं कि वित्त आयोग की जो रिकमेंडेशंस है वो कैसे इंप्लीमेंट होती हैं। तो जो प्रेसिडेंट के ऑर्डर से इंप्लीमेंट होती है, अगर हम उसको देखें, the recommendations relating to distribution of union taxes and duties and grants in aid fall in this category. अब देखिए किस तरह से पैसे का डिवीजन होगा, किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन होगा टैक्सेस का, वो प्रेसिडेंट के ऑर्डर से कहा जाता है। तो डिस्ट्रीब्यूशन होगा यूनियन टैक्स का और ड्यूटीज़ का और ग्रांट्स इन एड का, वो इस कैटेगरी में आती हैं। और जो एग्जीक्यूटिव का ऑर्डर्स आएगा, एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं? एग्जीक्यूटिव हैं यानी कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हैं। तो other recommendations to be made by the finance commission as per its terms of reference. अब ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं कि जब भी कोई आयोग बनाया जाता है, कोई कमीशन बनाया जाता है, उसको कुछ टर्म्स दिए जाते हैं कि आपको इन टर्म्स पे क्या काम करना है और आपको इन चीज़ों के ऊपर रिपोर्ट्स बनानी है। तो वो जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस है, यानी कि आप रेफरेंस क्या करोगे, यानी कि आप काम क्या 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 करोगे, तो जब भी कोई आयोग बनाया जाता है तो टर्म्स ऑफ रेफरेंस बताई जाती हैं। तो जो भी टैक्सेस के अलावा जो दूसरे काम होंगे वो सीधा सीधा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से काम किया जाएगा उस पर। पहले वित्त आयोग की अगर हम बात करें तो जो पहला वित्त आयोग लगाया गया वो 1951 में लगाया गया और उसके जो चेयरमैन हुआ करते थे वो के सी नियोगी थे, और जिनको 6 अप्रैल 1952 को अपॉइंट किया गया था। और अभी 15 FINANCE COMMISSION लगाए गए हैं, अब तक पंद्रह पंद्रह FINANCE COMMISSION आ चुके हैं, 15 वित्त आयोग आ चुके हैं, और जो इस टाइम प्रेजेंट में जो वित्त आयोग चल रहा है वो फिफ्टींथ FINANCE COMMISSION है। अब बात आती है कि क्या ये जो FINANCE COMMISSION का कॉन्सेप्ट है ये भारत में यूनिक है क्या, मतलब सिर्फ भारत में ही होता है या दूसरे और कंट्रीज़ में भी होता है। तो मोस्ट फेडरल सिस्टम, यहाँ जहाँ पे भी फेडरल सिस्टम है, यानी कि जहाँ पे भी केंद्र है और राज्य हैं, resolve the vertical and horizontal. देखिए वर्टिकल हम समझ चुके हैं, वर्टिकल का मतलब है राज्य, सबसे ऊपर केंद्र हुआ फिर राज्य हुआ, इस तरह से करके, और हॉरिजॉन्टल का मतलब हुआ कि जब दो या तीन राज्य होते हैं उनके बीच में। तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इम्बैलेंसेस जो हैं सभी जगहों पे होते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए, इस इम्बैलेंस को सॉल्व करने के लिए FINANCE COMMISSION लगाया जाता है, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया में हो चाहे वो कनाडा में हो। तो क्या ये भारत के लिए यूनिक है FINANCE COMMISSION? नहीं, ऐसा नहीं है, ये भारत के लिए यूनिक नहीं है। नेक्स्ट आता है कि क्या फॉर्मूला यूज़ किया जाता है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कि कितना टैक्स किसके पास जाएगा। The share in central taxes is distributed among states based on a formula. Previous finance commission have considered various factors. अब देखिए अलग-अलग फैक्टर्स को कंसिडर किया जाता है कि किस राज्य को कितना पैसा मिलेगा। तो प्रीवियस FINANCE COMMISSION ने कई सारे फैक्टर्स को डिटरमाइन कर, कंसिडर किया है डिटरमाइन करने के लिए द क्राइटेरिया। अब वो क्राइटेरिया क्या क्या है, जैसे कि पॉपुलेशन को लिया है, इनकम नीड्स ऑफ स्टेट्स, उनका एरिया कितना है, इंफ्रास्ट्रक्चर कितना है, तो इन सब चीज़ों पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यूपी और Uttarakhand की बात करूँ तो यूपी का एरिया ऑटोमेटिकली बड़ा है, यूपी की पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो वहाँ पे नीड्स जो होंगी टैक्सेस के पैसे की जो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी यूपी को वो ज़्यादा होगी एज़ कंपेरिजन टू Uttarakhand, क्योंकि Uttarakhand की पॉपुलेशन भी कम है, Uttarakhand का एरिया भी कम है। Further the weightage assigned to each criteria has varied with each FINANCE COMMISSION. अब इन जो अलग-अलग जो क्राइटेरिया हैं इनको कुछ वेटेज दिया गया है क्योंकि किसका वेट कितना होगा, यानी कि किस क्राइटेरिया को कितनी तवज्जो दी जाएगी। तो हर FINANCE COMMISSION के साथ ये चीज़ें बदलती रही हैं। तो ग्यारहवें FINANCE COMMISSION से चौदहवें FINANCE COMMISSION तक हम देखते हैं, eleven to fourteen FINANCE COMMISSION तक देखते हैं कि किसको कितना कितना मिला है। अब इनकम डिस्टेंस, अभी हम समझेंगे ये आगे कि इनकम डिस्टेंस क्या होता है, ये सब चीज़ें भी हम समझेंगे। पहले देख लेते हैं कि अगर जो इनकम डिस्टेंस है इलेवेंथ FINANCE COMMISSION में इसको 62.5 परसेंटेज इसको क्राइटेरिया मिला हुआ था, लेकिन फोर्टीन FINANCE COMMISSION में इसका 50 आ गया। फिर पॉपुलेशन जो है 1971 की, इसमें 17.5 दिया गया, 2011 की पॉपुलेशन का 10, और इंडेक्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर इसको बाद में नहीं इंक्लूड किया, फिस्कल डिसिप्लिन नहीं किया, टैक्स एफर्ट को नहीं किया, फिस्कल कैपेसिटी डिसिप्लिन को भी नहीं किया है, और एरिया को 15% किया गया, फॉरेस्ट कवर को 7.5% किया गया। तो ये फोर्टीन FINANCE COMMISSION में जो हुआ है उसकी रिपोर्ट है ये। अब ये देख लेते हैं कि पॉपुलेशन और ये सब चीज़ें क्या हैं। तो पॉपुलेशन क्या है? पॉपुलेशन एक इंडिकेटर है of the expenditure needs of a state, यानी कि कितना खर्चा उस राज्य को ज़रूरत है, कि उस राज्य को कितना खर्चा करना पड़ेगा, वो उस राज्य की जनसंख्या बताएगी। जिस राज्य की जितनी ज़्यादा जनसंख्या होगी सीधे सीधे उस राज्य का खर्चा भी ज़्यादा होगा। Over the years finance commissions have used population data of the 1971 census. तो अब तक 1971 Census तक का डेटा ही यूज़ करते आ रहे थे, लेकिन चौदहवें FINANCE COMMISSION ने पहली बार 2011 का डेटा यूज़ किया 1971 के डेटा के साथ साथ। तो 1971 का डेटा तो उन्होंने यूज़ किया ही, साथ ही साथ उन्होंने 2011 का डेटा भी यूज़ किया, और फिफ्टीन FINANCE COMMISSION ने भी 2011 का डेटा ही इस्तेमाल किया है। एरिया की बात करें तो area is used as a criteria as a state with larger area has to incur additional administrative cost. तो जिनका एरिया बड़ा होगा उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट भी ज़्यादा होगी। तो सिंपल सी बात है, एरिया अगर बड़ा है तो आपको पैसा भी ज़्यादा मिलेगा। नेक्स्ट आता है इनकम डिस्टेंस। अब देखिए इनकम डिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। इनकम डिस्टेंस एक डिफरेंस है between the per capita income of a state with the average per capita income of all states. अब देखिए ये इसका क्या मतलब है हम समझते हैं। Uttarakhand के एग्जाम्पल से लेकर समझाता हूँ कि for example per capita income जो Uttarakhand की है मान लेते हैं वो दो सौ रुपये है, और जो पर कैपिटा इनकम पूरे सभी स्टेट्स की मिला के आती है, एवरेज पर कैपिटा इनकम सभी राज्यों की मिला के आती है, वो मान लेते हैं 220 आई पूरे भारत की। पूरे भारत की अगर हमने सभी स्टेट्स के सभी लोगों की एवरेज पर कैपिटा इनकम निकाली और मान लेते हैं वो 220 रुपये आई पूरे भारत की, और Uttarakhand की 200 रुपये है, तो यानी कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, 20 रुपये का। तो यानी कि भारत Uttarakhand के लोगों को 20 रुपये कम वो कमा रहे हैं, तो ये इनकम डिस्टेंस हुआ।
तो states with lower per capita income may be given a higher share to maintain equity. तो जिन स्टेट्स की पर कैपिटा इनकम कम होगी, वहाँ के लोग कम कमाते होंगे, तो उनको ज़्यादा पैसा मिलेगा, ज़्यादा शेयर मिलेगा, जिससे कि वहाँ पे उस स्टेट के अंदर डेवलपमेंट किया जा सके। फिर फॉरेस्ट कवर अपना में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो in forest cover indicates that states with large forest covers bear the cost of not having area available for other economic activities. अब देखिए, जिस एरिया में, जिस जगह पे फॉरेस्ट कवर बहुत ज़्यादा होगा, तो जो लार्ज फॉरेस्ट कवर होगा वो बियर करेगा cost of not having area available for other economic activities. तो दूसरी जगहों की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, वो दूसरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ वहाँ पे नहीं कर पाएगा, क्योंकि बहुत सारा एरिया तो जंगल के अंदर है। अब वो जंगल तो काट नहीं सकते हैं क्योंकि उसके लिए इन्वायरमेंटल क्लियरेंस चाहिए, बहुत सारी चीज़ें चाहिए, तो जंगल काट नहीं सकते हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी कर नहीं सकते हैं, तो उस राज्य को बहुत ज़्यादा दिक्कतें होंगी। Uttarakhand is the best example for this. या नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं वो इसका सबसे अच्छा उदाहरण है कि नॉर्थ ईस्ट और हिमालयन राज्य जो हैं, जहाँ पे जंगलों का शेयर बहुत ज़्यादा है, पहाड़ी क्षेत्र है, वहाँ पे हम ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं कर सकते हैं। फिर बात आती है ग्रांट्स इन एड की, यानी कि अनुदान की। तो besides the taxes devolve to states, अब टैक्सेस तो दिए ही जाएंगे, जो दूसरा सोर्स है ट्रांसफ़र का from the centre to states is grants in aid. तो as per the recommendations of the fourteenth finance commission, जो ग्रांट्स इन एड है वो बारह परसेंट रहा सेंट्रल ट्रांसफ़र का, जो सभी स्टेट्स को किया गया। Fourteenth finance commission had recommended grants to states for three purposes. और चौदहवें FINANCE COMMISSION ने, जो चौदहवां वित्त आयोग था, उसने तीन कारणों के लिए ग्रांट्स इन एड को कहा गया कि जो स्टेट्स को दिए जाएंगे। एक था डिजास्टर में रिलीफ लाना, एक लोकल बॉडीज़ का, और एक रेवेन्यू डेफिसिट का। यानी कि डिजास्टर जब भी आ जाते हैं तो उसके रिलीफ के लिए, लोकल बॉडीज़ के लिए यानी कि पंचायत और म्यूनसिपैलिटीज़ के लिए, और रेवेन्यू डेफिसिट अगर होता है तो उसके लिए। तो FINANCE COMMISSION से कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं जो रिलेटेड हैं, अगर हम वो देखें तो एक तो आर्टिकल दो सौ अस्सी है जो FINANCE COMMISSION के बारे में कहता है, और आर्टिकल एक दो सौ इक्यासी है जो रिकमेंडेशंस के बारे में कहता है FINANCE COMMISSION की। ये दोनों आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर हम पंद्रहवें वित्त आयोग को देखें, कंपोजिशन देखें उनका कि पंद्रहवें वित्त आयोग में कौन-कौन से मेंबर्स हैं, तो उसके चेयरमैन हैं वो हैं एन के सिंह। और उसके बाद जो मेंबर्स थे, देखिए मेंबर्स इसके चेंज होते रहते हैं। बेसिकली हमें चेयरमैन ध्यान रखने कि चेयरमैन कौन है, तो जो सदस्य हैं वो चेंज हुए हैं, जैसे शक्तिकांत दास थे पहले, लेकिन इनको बाद में आरबीआई के गवर्नर बना दिया गया, तो अब ये इसके मेंबर नहीं रहे हैं। फिर डॉक्टर अनूप सिंह हैं, फिर डॉक्टर अशोक लहरी, डॉक्टर रमेश चंद और श्री अरविंद मेहता, ये सेक्रेटरी हैं। तो ये सभी लोग शुरुआत में बनाए गए थे, लेकिन इसके बाद कुछ मेंबर्स इसमें छोड़ के चले गए, कुछ मेंबर्स नए आए हैं। तो मे बी वो आपको एक बार ध्यान रखना ज़रूरी हो सकता है, लेकिन वो फिर भी इतना ज़रूरी नहीं है, मैक्सिमम आपको चेयरमैन पता होनी चाहिए। तो ये देख लेते हैं कि कौन-कौन से FINANCE COMMISSION अपॉइंट किए गए हैं अब तक। अगर देखें तो फर्स्ट FINANCE COMMISSION अपॉइंट किए गए थे नाइनटीन फिफ्टी वन में, के सी नियोगी उसके चेयरमैन थे।
उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की उन्नीस सौ बावन में और जो इम्प्लीमेंटेशन का पीरियड था वो था उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक। फिर सेकंड FINANCE COMMISSION के चेयरमैन के संथानम थे, 1956 में अपॉइंट किया गया, 1957 में रिपोर्ट सबमिट की और ये 1957 से 1962 तक इनकी पीरियड ऑफ इम्प्लीमेंटेशन रहा। फिर थर्ड FINANCE COMMISSION अपॉइंट किए गए तो उसके चेयरमैन थे ए के चंदा और ये 1960, या चंद कह देते हैं, ए के चंद अपॉइंट किए गए 1960 में, सबमिट की रिपोर्ट 1961 में और 62 से लेकर 66 तक का पीरियड था। फिर फोर्थ FINANCE COMMISSION बहुत इंपॉर्टेंट रहा, डॉक्टर पी वी राजा मन्नार जो थे वो उसके चेयरमैन थे, अपॉइंट किए गए 1964 में, सबमिट की रिपोर्ट 1965 में और जो पीरियड ऑफ इम्प्लीमेंटेशन था वो 1966 से 69 के बीच में था। फिर फिफ्थ FINANCE COMMISSION की अगर बात करें तो फिफ्थ FINANCE COMMISSION के जो चेयरमैन हैं वो है महावीर त्यागी, 1968 में अपॉइंट किए गए थे, 1969 में रिपोर्ट सबमिट की और जो पीरियड ऑफ इम्प्लीमेंटेशन था वो 1969 से 1974 रहा। देन आते हैं sixth finance commission. Sixth finance commission के जो चेयरमैन थे वो थे ब्रह्मानंद रेड्डी और ये जो अपॉइंट किया गया 1972 में किया, रिपोर्ट इन्होंने 1973 में दी और ये पीरियड जो था 1974 से 1979 का, उस दौरान इसको एप्लीकेबल किया गया। यानी कि जो आपका इमरजेंसी वाला एरा था वो ब्रह्मानंद रेड्डी के दौ-, दौरान हुआ, यानी कि सिक्स्थ FINANCE COMMISSION के दौरान हुआ। नेक्स्ट आता है सेवेंथ FINANCE COMMISSION की बात करें तो जे एम सेहलत जो थे वो इसके चेयरमैन हुए, 1977 में अपॉइंट किया गया था, 1978 में रिपोर्ट सबमिट की और 1979 से 1984 तक, अ, इसकी जो रिकमेंडेशन का जो पीरियड था वो ये चला। फिर eighth finance commission Y V Chauhan थे, 1982 में अपॉइंट, 1984 में रिपोर्ट सबमिट हुई और 1984 से 89 तक का पीरियड था। Ninth finance commission N K P Salve थे, 1987 में अपॉइंट किए गए, 1989 में रिपोर्ट सबमिट की और ये 1989 से 1995 तक इनके रिकमेंडेशन का पीरियड चला। फिर टेंथ FINANCE COMMISSION, देखिए ये अपने इंपॉर्टेंट है ये चीज़ क्योंकि नाइन्थ FINANCE COMMISSION के दौरान इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए थे भारत में। सवाल पूछा जा सकता है कि भारत में जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाए गए थे उस टाइम पे कौन सा वित्त आयोग था, कौन सा FINANCE COMMISSION था, तो वो नाइन्थ FINANCE COMMISSION था और उसके चेयरमैन कौन थे, एन के पी साल्वे थे। तो फिर टेंथ FINANCE COMMISSION के सी पंत के अंडर था, 1992 में अपॉइंट किया गया, 1994 में इसको, अ, इम्प्लीमेंट किया गया, 1994 में उन्होंने रिपोर्ट सबमिट की और 1995 से 2000 तक वो इम्प्लीमेंटेशन पीरियड में रहा। फिर इलेवेंथ FINANCE COMMISSION जो है वो ए एम खुसरो के अंडर था, चेयरमैन थे ए एम खुसरो, 1998 में अपॉइंट किए गए, 2000 में उन्होंने रिपोर्ट सबमिट की और 2000 से 2005 के बीच में, अ, वो इम्प्लीमेंट हुआ। फिर 12, 13, 14, 15 और देख लेते हैं। तो जो हमारा 12वां FINANCE COMMISSION था डॉक्टर सी रंगराजन के अंडर रहा, ये ग-, गवर्नर भी हुए आरबीआई के। 2002 में इनको इम्प्लीमेंट किया गया था, अपॉइंट किया गया था। 2004 में इन्होंने रिपोर्ट सबमिट की और 2005 से 2010 के बीच में हुआ। फिर थर्टीन FINANCE COMMISSION की अगर देखें तो डॉक्टर विजय केलकर के, अ, अंडर किया गया, चेयरमैन थे। 2007 में इनको अपॉइंट किया गया, 2009 में इन्होंने रिपोर्ट सबमिट की और 2010 से लेकर 2015 तक पीरियड था इनका रिकमेंडेशन का। नेक्स्ट आता है फोर्टीन FINANCE COMMISSION की बात करें तो why we Reddy रहे हैं। 2013 में इनको अपॉइंट किया गया था, 2014 में रिपोर्ट सबमिट हुई है और 2015 से 2020 के बीच में इसको इम्प्लीमेंट किया गया। और फिफ्टीन FINANCE COMMISSION की अगर बात करें तो जो हाल ही में है वो एन के सिंह जी की चेयरमैनशिप में है। 2017 में इनको अपॉइंट किया गया था। 2020 और 2021 में दो इन्होंने रिपोर्ट दी हैं। पहली रिपोर्ट 2020 में दी, दूसरी रिपोर्ट उन्होंने 2021 में दी और इम्प्लीमेंटेशन पीरियड जो है वो 2020 से लेकर 2026 तक का है। तो इसी के साथ FINANCE COMMISSION का टॉपिक कंप्लीट होता है गाइस। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपको सजेशन है, आपको वीडियो कैसी लगी है, तो आप सब उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपने वीडियो, आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक ज़रूर दीजिएगा, इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.